बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है sessionlayer. इससे पहले हम OSI model की दो लेयर्स डिस्कस कर चुके हैं, जो कि थी application layer and presentation layer. आज का हमारा टॉपिक sessionlayer है। It establishes, manages and terminates the sessions across the channels. जब भी आप एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में डेटा सेंड करने लगते हैं तो उसमें sessionlayer का क्या रोल है वो आज हम डिस्कस करेंगे। जो sessionlayer है, जब आप डेटा सेंड करने लगते हैं, सबसे पहले ये आपका दूसरी डिवाइस से कनेक्शन स्टैब्लिश करवाती है, फिर उसको मैनेज करती है कनेक्शन को, क्या आपका डेटा सही से जा रहा है या नहीं, और उसके बाद आपका जब डेटा सेंड हो जाता है तो आपके कनेक्शन को ये टर्मिनेट करती है, यानी कि ख़त्म करती है। डेफिनेशन है इसकी जी, the session layer establishes, manages and terminates user connections. A session is exchange of messages between computers. जो सेशन है बेसिकली वर्ड, इसका मतलब होता है कंप्यूटर की लैंग्वेज में exchange of messages between computers. तो इस लेयर का मकसद मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि कनेक्शन स्टैब्लिश करना, उसको मैनेज करना और फिर उसको जब डेटा ट्रांसफ़र हो जाए तो टर्मिनेट करना। ये डेफिनेशन इसकी अगर आपसे पूछी जाए शॉर्ट क्वेश्चन या एमसीक्यूज़ में तो आपने ये एज it is लिख देनी है। उसके बाद है sessionlayer की एक प्रॉपर्टी है हमारे पास जिसे कहते हैं synchronization property. The session layer also synchronizes data transfer with check points. जो आपकी sessionlayer है वो आपके डेटा को सिंक्रोनाइज करती है चेक पॉइंट्स के थ्रू, यानी कि जब आप डेटा सेंड कर रहे होते हैं तो उस डेटा में आपने फॉर एग्जांपल कोई एक कितने कुछ एमबी की फ़ाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं एक कंप्यूटर से दूसरे में, तो उसमें आपके थोड़े थोड़े डेटा के बाद कुछ चेक पॉइंट्स लगे होंगे जो कि वो चेक कर रहे होंगे कि आपका डेटा सही से जा रहा है या नहीं। तो वो चेक पॉइंट्स कौन सी लेयर के फंक्शनैलिटी में आते हैं, sessionlayer की। अगर किसी जगह पे कोई फेलियर आ जाए तो फिर जिस जगह पे चेक पॉइंट लगा होता है डेटा वहाँ से दोबारा ट्रांसफ़र होता है सेंडिंग डिवाइस की तरफ से रिसीविंग डिवाइस को। इसकी एक एग्जांपल ले लेते हैं। For example, a hundred M B file is being transferred and the session layer sets a check point at every five M Bs. अगर एक हंड्रेड एम बी की फ़ाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं आप एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में और sessionlayer ने चेक पॉइंट्स उसमें लगाया हुआ है आफ्टर एवरी फाइव एम बी, मतलब हर पाँच एम बी के बाद sessionlayer चेक करेगी आया डेटा सही जा रहा है या नहीं जा रहा। तो अगर उसके अंदर कोई डिसकनेक्शन आ जाता है, कोई क्रैश कर हो जाता है, मतलब कोई भी अगर उसमें क्रैश या कोई भी उसमें कोई गड़बड़ हो जाती है, मतलब डेटा आपका कंप्लीट सही ट्रांसफ़र नहीं हुआ, कुछ पार्ट हुआ है लेकिन बीच में कोई ट्रैश अकर हुआ और उसके बाद डेटा आपका सही से ट्रांसफ़र नहीं हुआ, तो आपकी जो sessionlayer है उसने जो फाइव फाइव एम बीज़ के चेक पॉइंट्स लगाए हुए हैं वो उन्हीं फाइव एम बीज़ में से ही उसके अंदर से एरर ढूंढ के वो सेंडिंग डिवाइस को दोबारा से कमांड देगी कि आप दोबारा से सेंड करें डेटा, इतने एम बी सही से नहीं ट्रांसफ़र हुए। इसमें एक एग्जांपल Suppose a disconnection or a crash occurs after the transfer of 63 MB. अगर 63 MB के बाद ही आपके पास कोई डिसकनेक्शन आ जाता है या कोई भी क्रैश अकर हो जाता है तो कंप्लीट डेटा दोबारा आपको ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ेगा। आप 63 MB पे आया है तो फाइव फाइव के गैप पे एक चेक पॉइंट लगा हुआ था तो वो 60 MB के बाद वाला जो चेक पॉइंट था वहाँ से दोबारा डेटा ट्रांसफ़र करना पड़ेगा। The session will resume from the last check point at sixty M B, यानी कि सिक्सटी एम बी से दोबारा रिज्यूम होगा, आपको दोबारा पूरे हंड्रेड एम बीज़ का डेटा दोबारा ट्रांसफ़र नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ फोर्टी एम बीज़ सेंड करने पड़ेंगे दोबारा सेंडिंग डिवाइस से रिसीविंग डिवाइस तक। इट मीन्स कि आपका जो हंड्रेड एम बी भेजने में जो डेटा आपका एक्सपेंड होना था या फिर जो ख़र्च होना था आपका वो बच गया। ये this is all due to session layer. Thank you so much, best of luck students. अगर किसी को स्लाइड्स चाहिए हो तो काइंडली आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दिया कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।